हेलो एवरीवन, तो आप सब कैसे हैं? आज की वीडियो में बात करते हैं कि pregnancy के दौरान क्या खाना सेफ़ है। ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो कि अगर आप pregnancy के दौरान खा लेती हैं तो आपको बहुत सारी दिक्कतें हो सकती हैं। तो इन चीज़ों से हमें परहेज़ करना है, वो ऐसी क्या चीज़ें हैं? तो pregnancy में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो नहीं खाना चाहिए। तो इस वीडियो को अगर आपको अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को बिना स्किप के आपको लास्ट तक देखना होगा। pregnancy में गलती से भी ये सात चीज़ें नहीं खाना चाहिए, तो वो सात चीज़ें क्या होंगी? pregnancy के दौरान किसी भी महिला को अपने खान पान को लेकर काफ़ी सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि इस अवस्था में खान पान का सीधा असर गर्भ में पल रहे शिशु पर पड़ता है। गर्भवती महिलाओं को हमेशा पौष्टिक और बैलेंस डाइट लेना चाहिए। हालांकि कुछ ऐसे फूड्स हैं जिनमें आपको गर्भावस्था के दौरान बचना चाहिए। अब आज आपको कुछ ऐसे खास फूड्स के बारे में बताएंगे जिन्हें गर्भावस्था के दौरान नहीं खाना चाहिए। तो पहला, गर्भावस्था के शुरुआती महीनों में कच्चे अंडे या इससे बनने वाली चीज़ों को खाने से परहेज करें। अंडे का सफ़ेद और पीला हिस्सा पकने के बाद pregnancy महिलाओं के लिए सुरक्षित होता है। अनानास। अनानास पोषक तत्वों से भरपूर होने के साथ साथ खाने में काफ़ी स्वादिष्ट लगता है, लेकिन pregnancy के पहले तीन महीनों में अनानास खाने से बचना चाहिए। पपीता। पपीता में पाए जाने वाले एंजाइम के कारण गर्भावस्था के संकुचन पैदा हो सकता है, जिसके कारण गर्भपात की संभावना बढ़ जाती है। एलोवेरा। त्वचा और बालों के लिए एलोवेरा जूस बहुत अच्छा होता है, लेकिन गर्भावस्था में एलोवेरा जूस लेने से पेल्विक हिस्से से ब्लीडिंग हो सकती है। तिल। गर्भावस्था के दौरान तिल की तिल की बीज का ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए। सहजन। सहजन में पाए जाने वाले अल्फा अल्फा सिस्टोरोल एंड एंजोमन जैसे तत्व गर्भ में पल रहे शिशु के लिए काफ़ी खतरनाक हो सकते हैं। यह खबर सामान्य जानकारियों पर आधारित है। किसी भी तरह की विशेष जानकारी के लिए आप डॉक्टर से संपर्क करें। और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिया ऐसी वीडियो देखने के लिए।